प्रिय छात्रों नमस्कार, Unlock Study के 10वीं कक्षा के गणित में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 5.3 के प्रश्न संख्या 9 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ऐसा इसलिए कि जब मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 9 कह रहा है, यदि किसी एपी के प्रथम 7 पदों का योग 49 है और प्रथम 17 पदों का योग 289 है तो इसके प्रथम एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। सबसे पहले लिख लेते हैं उत्तर। यहाँ 7 पदों का योग 49 है, ये दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि एस सात का मान 49 है और 17 पदों का योग दिया हुआ है 289, तो हम लिख लेते हैं एस सत्रह बराबर है आपका 289। हमें इसके एन पदों का योग ज्ञात करना है, तो आपको पता है कि किसी भी पदों का योग ज्ञात करने के लिए हमें ए और डी की आवश्यकता होती है। तो यहाँ हमें निकालना है, ए का मान पता नहीं है, ए निकालना है, और डी का मान हमें पता नहीं है, डी का मान निकालना है। तो हम मान लेते हैं कि माना कि प्रथम पद ए और सार्वंतर डी है। तो यहाँ 7 पदों का योग 49 दिया गया है, तो इसी को लेकर हम आगे बढ़ते हैं। लिखते हैं एस सात बराबर क्या होता है, एन बटा दो इंटू दो A plus N minus one गुने डी। इसका मान है आपका 49। तो एन का मान कितना है, 7 है, यानी 7 पदों का योग कह रहा है, तो एन का मान 7 हो जाएगा। तो लिख लेते हैं सात बटा में दो इंटू दो, ए का मान पता नहीं है, प्लस एन का मान आपका 7 है, माइनस एक और गुने डी का भी मान पता नहीं है, बराबर में क्या हो जाएगा, 49 हो जाएगा। तो सात बटा में दो इंटू दो ए प्लस सात में से एक माइनस हो जाएगा तो आएगा छः, और डी से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा छः डी बराबर में 49। तो सात बटा में दो गुने दो कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में बच जाएगा मेरा ए प्लस तीन दूनी छः, यानी तीन डी बराबर में क्या बचेगा, 49। तो दो से दो माइनस हो जाएगा, तो हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं कि ए प्लस तीन डी बराबर 49 और बटा में ए वाला 7 आ जाएगा, तो सात सत्ते उनचास, यानी कि ए प्लस तीन डी बराबर कितना आया, 7। इसको हम समीकरण 1 मान लेते हैं। फिर दिया गया है कि 17 पदों का योग 289 है, तो निकालेंगे एस सत्रह यानी एन बटा दो, दो A plus N minus one गुने डी बराबर दो सौ नवासी दिया गया है।
तो एन का मान क्या हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा बटा में दो, दो ए प्लस एन का मान सत्रह माइनस एक गुने डी बराबर दो सौ नवासी। तो सत्रह बटा में दो इंटू दो ए प्लस सत्रह में से एक माइनस हो जाएगा तो आएगा सोलह, और डी से गुणा करेंगे तो ए हो जाएगा मेरा सोलह डी बराबर दो सौ नवासी। तो सत्रह बटा में दो गुने, यहाँ पे भी दो कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में आ जाएगा ए प्लस आठ डी बराबर दो सौ नवासी, दो से दो माइनस हो जाएगा तो ए आ जाएगा मेरा ए प्लस आठ डी बराबर दो सौ नवासी बटा में सत्रह। जब दो सौ नवासी को जब हम सत्रह से काटेंगे तो ए आ जाएगा सत्रह, यानी ए प्लस आठ डी बराबर सत्रह। ये मेरा समीकरण दो हो जाएगा। अब समीकरण एक और समीकरण दो को सॉल्व करेंगे। आप इसे सॉल्व करना जानते हैं। तो समीकरण एक है मेरा ए प्लस तीन डी बराबर सात, तो लिख लेते हैं ए प्लस तीन डी बराबर सात। समीकरण दो है मेरा ए प्लस आठ डी बराबर सत्रह, तो लिख लेते हैं ए प्लस आठ डी बराबर सत्रह। ये समीकरण दो हो जाएगा मेरा। इसको घटाने पे काटेंगे, घटाने पर तो घटाने में चिन्ह चेंज हो जाता है, तो प्लस का माइनस, प्लस का माइनस और प्लस का माइनस हो जाएगा। प्लस ए से माइनस ए कैंसिल हो जाएगा। प्लस का तीन डी है और माइनस का आठ डी है तो ए आ जाएगा मेरा माइनस का पाँच डी बराबर प्लस का सात है और माइनस का सत्रह है तो ये आ जाएगा मेरा माइनस का दस, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, इसलिए डी बराबर हो जाएगा दस बटा में पाँच, पाँच दूनी दस, यानी कि डी का मान मेरा क्या निकल गया, दो निकल गया। तो अब डी के मान समीकरण एक या दो में रखने पर, तो समीकरण एक है मेरा ए प्लस तीन डी बराबर सात, तो ए का मान पता नहीं है तो ए प्लस तीन गुने डी का मान क्या है दो बराबर में सात, तो ए प्लस क्या हो जाएगा तीन दूनी छः बराबर में सात, इसलिए ए बराबर क्या हो जाएगा सात पहले लिख लेते हैं और प्लस छः है तो हो जाएगा माइनस छः, तो सात में से छः गया तो क्या आएगा एक आ जाएगा। तो डी का मान मेरा दो निकल गया और ए का मान मेरा एक निकल गया। तो आइए अब एन पदों का योग ज्ञात करते हैं। तो एस एन बराबर होता है एन बटा में दो इंटू दो A plus N minus one गुने डी।
तो एन का मान तो हमें पता नहीं है, तो एन के जगह पे एन लिखेंगे, बटा में दो इंटू दो गुने ए का मान आपका एक आया है प्लस एन का मान हमें पता नहीं है माइनस वन और डी का मान आपका दो आया है। तो एन का मान एन बटा दो, दो एकम दो प्लस दो से एन में गुना हो जाएगा और दो से माइनस एक में गुना हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, दो में एन से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा मेरा दो एन माइनस दो में एक से गुना होगा तो ये हो जाएगा दो प्लस दो से माइनस दो मेरा कट जाएगा, तो एन बटा में दो गुने ये क्या हो जाएगा दो एन, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा और एन में एन से गुना हो जाएगा तो ये आ जाएगा मेरा एन का स्क्वायर। तो लिखेंगे अतः एन पदों का योग एन स्क्वायर है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।